सब्जेक्टिव शीट नंबर एट का क्वेश्चन नंबर वन में जाएंगे सब्सक्राइट करने तो इसमें से इसे सब्सक्राइट करने पर एर्रस आपस में एड हो जाएंगे सही हो गया नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् add ही होंगे, error add होंगे, clear है नातर, next, किते होंगा हो गया था ये, हो गया था, next question number 3, question number 3 में, ठीक, कि दो length आपको given है, l1 plus minus delta l1 और l2 plus minus delta l2, find a difference in length of the rod, तो दोनों में difference निकालना है, तो पहली length में से दूसरी length को minus, पर error आपस में क्या हो जाएंगे, add, ठीक, add, ठीक है नातर, इस में से इसे minus कर दिया, और error तो add होती है, इस में से इसे minus किया, मैंने, ये temperature difference नहीं, ये length का difference नहीं कैसे मरजी कर लो, temperature difference या potential difference V2 minus V1 होता है, otherwise length तो first length के बना है, second के बना है, तो नहों को minus करती है, जुरूरी नहीं कि L2 में से L1 नहीं minus होगा, इसमें final initial का चक्कर नहीं होता, length में, length में, length and breadth के बना है, 12 plus minus delta l, B plus minus delta V, आपने आपसे नोट में आता, कभी-कभी आप दो बर question solve करते हो, कभी एक ही करते हो, अगर तो निकलता है, निकाला जाएगा percentage error, फिर दो बर solve नहीं करना, फिर exponent का rule लगा हो, 100 से multiply कर हो, done, लेकिन अगर वो अपना error इस form में पुछे, तो इसमें दो terms है, ये पहली term है, और ये दूसरी term है, तो correct value of area अलग निकलेगा, correct value of L into correct value of B को multiply करके, और delta A अलग निकलेगा, delta A के लिए दो term आपस में multiply हो रही है, तो delta A by A, delta L by L, delta B by B, तो यहाँ पे delta L पता है, delta B पता है, L और B भी पता है, चारो वेली दूपर से पता है, और यहाँ से area A भी पता है, 19.38, 19.38 राइट पे होगा, answer आएगा, उस answer को यहाँ पे पुट करते हैं, कितनों को हो गया था यह, मैंने बहुत नोट किया एक और चीज, यह जो area है ना, लोग यहाँ पुट करना है बूल जाते हैं, वो कैते हैं, आप हो गया, delta A, मैंने का कैसे, कैसे देखो, यहाँ फॉर्मूला, यहाँ प तुम्हें area को यहाँ right side पे multiply करना पड़ेगा, यह भूल मचाना, क्या यह point clear है यहाँ तक, put out इसमें, next question number 5 में doubt, तो 5 अबने किया भी था, यह displacement है, s plus minus delta s, यह time है, t plus minus delta t, आपको क्या निकालना है, velocity percentage, अगर तो मैं यह बोलूं कि v plus minus delta v निकालो, फिर question दो बार होगा, और उसमें percentage बोला, तो फिर कुछ करना ही नहीं है, exponent गिया division का rule, delta v by v, delta s by s, delta t by t, दोनों sides को 100 से multiply, 1, 2, 3, 4, यह चारो values गिवन है, solve करके delta v by v into 100 की value 3.5%, कितनों का हो गया यह, जैसे ही है, आगे errors, फिक है, next question number 6 में, percentage error किसमें गिवन है, length में गिवन है, and time period में गिवन है, तो length को क्या लिख लिए, delta l by ln to 100, और time period में delta t by t into 100, यह गिवन है, किसमें निकालना है, आपको g में निकालना है, formula दिया नहीं, but आप पिछले experience से करना जानते हैं, कि time period of a pendulum is t is equal to 2 pi root l by g, last lecture में हमने किया था यह formula, नहीं भी दिया, तो यह formula आपको पता होना चाहिए, तो आप इसमें क्या करें, time period का formula note करें, squaring करें, जैसे last time सिखाया था, जिसमें error निकालना, उसको left पे लखें, फिर यह rule लगाए, delta g by g, 4 pi square में error होगा नहीं, delta l by l, और 2 into delta t by t, put out इसमें, अब क्योंकि length में percentage error 1% given है, तो पूरा इसकी जगा 1% और time period में 2% है, पूरा इसकी जगा 2 तो solve करके कितना answer आएगा, 5% हाँ, आएगा, सेम आएगा, क्योंकि वो half adjust हो जाएगा, पापर हाफ ली होगी, चलेगा, squaring में थोड़ा मुझे ठीक लगता है क्योंकि G निकालना है पाकी टर्म देखता है, टेंशन कहता है, तो तबर half adjustment करने पढ़ती है, चलेगा, point समय में यहां तक, ठीक है, next question number 7, फिर से दो length given है, L1 plus minus delta L1, और साथ में L2 plus minus delta L2, find sum and difference, sum में तोनों को add कर दो, error को भी add कर दो, difference में actual number में से actual number minus कर दो, पर error add कर दो, किया था हमने, error तो add ही होते है, इसमें को doubt इसमे, length and breadth फिर से given है, लेकिन इस बर क्या निकालना है, percentage error in area, तो अब percentage error निकालने के लिए, rectangle है, area का formula मुझे पता है, मैं अपने question को दो बार नहीं करूंगा, जब भी percentage की बात आएगी, तो मैं correct और error निकालता हूँ, मैं simply क्या करता हूँ, formula लिखता हूँ, delta A by A, delta L by L, plus delta B by B, क्योंकि दो number आपके multiply हो रहे हैं, और multiply हो रहे हैं, त तो इसमें 100 से multiply कर दें, आपको इस question में L, delta L, B, delta B given है, चारो values right side पे given है, solve कर के percentage में answer आगया, point समय आ रहे हैं यहां तक, को doubt इसमें, ठीक, next, यह doubt होगा, पहले तो यह formula लिख लो, relative density का, यह liquid के chapter में आएगा, पर अभी आप इसमें ही आपको चाहिए होगा, तो पहले relative density का formula लिखो, weight of the body in air, loss of weight of body in water, यह formula लिखो झाया. तो एक बार समझते हैं फिर आप लिखना ठीक है देखो यह liquids के अंदर normally क्या होता है कोई भी body का weight अगर 10 newton है हवा में अब किसी भी body को उस body को 10 newton वाली body को पानी में ले जाओ पानी क्या लगाता है upthrust जैसे किसी भी body का weight 10 newton है पानी लगा रहा है 2 newton force उपर upthrust force of buoyancy तो पानी के अंदर weight क्या हो जाएगा 10 में से 2 गया 8 तो यानि कि हम भी जब पानी के अंदर जाते हैं तो हम हलके feel करते हैं क्योंकि पानी क्या लगा रहा होता है upthrust up का मतलब ऊपर thrust का मतलब होता है force उपर की force तो कि अंग्रेज ने अंग्रेज का आप थ्रस्ट ऊपर की force ठीक है नहीं तक तो यह upthrust है चलो हमें अपसर्स चाहिए नहीं वैसे बता रहा था आपको यह पॉइंट में आ गया कि एर में वेट अलग होता है पानी के अंदर वेट अलग होता है पानी के अंदर जब हम जाते हैं या कोई भी बॉड़ी को डालते हैं तो हमां तो वेट कम हो जाता है तो कुछ लॉस हो दो न्यूटन तो इसकी रेशियो को कि हवा में क्या वेट है और पानी में क्या वेट है इसकी या लॉस इन वेट ऑफ कितना लॉस हुआ पानी में जाते ही तो कितना हवा में वेट है कितना वेट लॉस हो गया इसकी रेशियो को बोलते है रेलेटिव टैस्टी तो रेलेट the body first in air than in water इतनी सी बात से relative density की definition में बिल्कुल भी clarity नहीं है आप ये line पढ़के relative density के बारे में नहीं लिख सकते ये आपको formula इसको proper देना ही चाहिए था नहीं दिया कोई बात नहीं मैंने आपको दे दिया अगर के question के है कोई body air में कितना weight करती है 10 plus minus point 1 तो ये air है 10 plus minus point 1 newton तो ये किस में weight है air में तो मैंने इसको कैसे represent किया weight in air plus minus delta weight in water कोई doubt इसमें क्या ये point clear रहा था ठीक next है water में कितना weight तो ये loss नहीं है पानी के अंदर कितना weight करती है पानी के अंदर weight है w water और ये delta w water सही है तो loss कितना हुआ loss in weight कैसे निकलता है इस weight में से इस weight को क्या करना पड़ेगा minus चलो minus करते हैं माइनस करना आपको आता है कैसे 10 में से 5 गया तो 5 लेकिन errors आपस में add होते हैं तो क्या हैगा point 2 तो मैंने इसको represent किया weight loss ये weight का loss है और ये उसमें error है तो ये point भी clear हो गया ठीक है अब मेरा formula क्या है relative density का weight of body in air w air air का मतलब weight of body in air divided by loss of weight of the body in water तो w loss लिख लिए मैंने जो भी loss हुआ उससे divide कर दिया तो definition clear है ये formula clear है अब क्योंकि दो numbers आपस में divide हो रहे हैं तो division ये exponent का rule लगाए delta relative density by relative density is equal to delta w air by w air plus delta w loss upon w loss क्या ये formula clear है ठीक है देखने में वो b q r s या x y z नहीं है जैसा भी है वैसे का वैसा rule लगा दिया exponent का ठीक है आतर आपको इसमें percentage value निकाल ली है percentage relative density 100 से दोनों sites को multiply कर दिया अब value put करते हैं w delta w air कितना है delta w air 0.1 divided by w air w air कितना है 10 put कर दिया delta w loss कितना है 0.2 w loss कितना है 5 इन टू हंडड़ कर ओ पांच प्रसेंट अंसर आगा अब नूट कर लो नूट डाउट पुछो आपके लिए मुश्किल था ये करना क्योंकि ये फ्रोड़क्टर की यह यार मताब यह कैसे सोच हो गए इतना पहले फॉर्मूला नहीं पता फिर यह माइनस वाला कर लेना चाहिए कलको आ गया तो यह भी अलग टाइप का प्रप्लम है ठीक नॉर्मल से तोड़सा यह भी हट गया है कर लेना चाहिए एक्स्ट्रा क्वेस्चन है तो समझ में आ रहे हैं यहां तक कैसे सूचने आइसको किसी का हुआ है थे पॉमला ही नहीं पता है वह भी कैसे उसर पता नहीं होता है इसलिए नहीं हुआ होगा नोट करना है नोट कर लो कोई दिखती है झाल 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 तो नेक्स्ट वोल्टेज वाला कॉश्न आपने किया हुए है इसमें डाउट कुछ करना नहीं है, इसमें r का plus minus delta r पता है, आपको इसमें क्या निकालना है, surface area with error, percentage नहीं गिवन, तो s plus minus delta r, जब percentage नहीं गिवन, plus minus में निकालना है, absolute error निकालना है, तो बार होगा, एक बार s के लिए अलग, correct value अलग, 4 pi r square किया था हमने, और delta s का अलग, delta s में, delta s by s, 2 into delta r पाया, तो delta r और r पता है, 2 पता है, s की value यहां से यहां put करनी है, और answer आएगा, और मैंने बताया था, कि जब s की correct value ले रहे है, 4 pi को नहीं छोड़ना लेना है, लेकिन जब deltas लेते हैं, तो delta में constant का delta होता नहीं, वो automatically हट साबता है, clear है यहां तक? चूट गया मुँ सहीं, लग रहे है, ने किया, को doubt है तो पूछो, ठीक है, कर दो, हो जाएगा, ठीक है, next, 13th, 13th में doubt, doubt, ठीक है, तो इसमें diameter given है, with error, d plus minus delta d given है, length l plus minus delta l given है, क्या निकालने है, percentage error in volume, percentage में दो बार question जूरत नहीं है, सीधा एक बार लगाए, exponent दा formula लगाए, अब problem ही है, कि अपने को given है diameter, और यहां क्या given है, radius, तो कोई बात नहीं, r को d by 2 कर लो, तो क्या बनेगा, v pi d square by l into 4, अब लगाओ rule, delta v by v, pi और 4 को छोड़ दो, 2 into delta d by d, delta l by l, है, hundred से दोनों sites को multiply कर दें, आपको delta d पता है, d पता है, delta l पता है, right hand side को solve करें, answer 3.25 answer आएगा, percentage में, point सम्झ में आ रहे हैं, यहां तर, ठीक है, तो क्या values given है, और कैसे solve करने सम्झ में आ रहे हैं, ठीक है, ठीक है, next है, इस question में doubt, इसमें given है न, mass भी given है, volume भी given है, और दोनों में error भी given है, और सीधा percentage error density में निकालना है, तो density के formula को लेके division का rule लगा लो, delta rho by rho, delta m by m, delta v by v, 100 से multiply कर लो, value put कर लो, answer, easy question है, next, फिर वोई s और t वाला question, को doubt इसमें, पर इस बार percentage नहीं है, पहले आपको दोनों चीज़ें है, calculate velocity with error limits, तो एक बार क्या निकालना है, v plus minus delta v, और फिर end में क्या निकालना है, percentage velocity, तो delta v by v into 100, put out इसमें, हो जाएगा, next question made out, next में, आपको percentage error, mass and velocity में given है, mass का percentage error क्या है, delta m by m into 100 given है, velocity का क्या given है, delta v by v into 100 given है, आपको momentum में और kinetic energy का percentage velocity का error का निकालना है, percentage, तो momentum का formula लिखें, दो term आपस में multiply हो रही है, तो delta p by p, delta m by m plus delta v by v, 100 से दोनों sides को multiply करने, आपको mass का percentage error given है, 1.5, आपको velocity का given है, 2, तो total answer क्या आएगा, 3.5 percent, गलत आएगे, 3.5 आ रहा है ना, ठीक है, मैंने ठीक है, देखा नहीं मैंने अभी देखे, 3.5 सही है ना, ठीक है, और ऐसी kinetic energy, kinetic energy half mv square, exponent का rule लगाए, delta k by k, half को छोड़ने, delta m by m, 2 into delta v by v, 100 से multiply, mass का percentage पता है, velocity का percentage पता है, solve कर क्या answer, ठीक, momentum का लेना पड़ेगा, उसे gula momentum, एक बार energy, एक बार momentum, हाँ, ऐसा कर सकते हैं, पर फिर पहरे ये solve करना पड़ेगा, वो ज़्यादा इसी है, मैं निकाल सकता हूँ ऐसे बैसे पर जिरूत में ये ठीक है, ज़त वे, पॉइंट समझ में आ रहा है, यहाँ था, ठीक है, next question तो मेरे ख्याल से सही है, यह तो, कोद इकत निया इसमें, next question भी सही है, exponent का rule था, याद है न, exponent का rule लगा के 100 से multiply clear है, हो जाएगा, series parallel का question है, हमने अभी किया है, आज class start होने से पहले, यही question था, series का वैसी कर लोगे, parallel का answer गलत है इसमें, parallel में यह formula लगेगा, आज मने लिखवाए है shortcut formula, इसमें use करके delta rpi आएगा 1.8 आ रहा है, 18 नहीं है, 1.8 correction कर लेना,